Hello students! तो आज की class में हम श्टार्ट करेंगे motherboard के बारे में और motherboard से related जो भी चीजे हैं जैसे RAM है, processor है और जो है, graphics card है motherboard के सारे ports हैं और इसको कैसे assemble करते हैं अगर हमें कोई नया computer लेना है तो कैसे assemble किया जाता है ये सब जानेंगे तो देखिए हमारे पास दो तरह के mother world है एक यह वाला मोड मदर बूड है और एक यह वाला मदर बूड है तो यह दोनों मदर बूड में New Technology और Old Technology के लिए बताया गया है तो पहले हम इसको स्टार्ट करते हैं मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जो वो से सफ किंजón सब्सक्राइग और पहला माइक्रोप्रोसर जो था। इंडल 494 था। दिशक पोर हैं नोगर और यह या लाक्राइब लेकिन एंडल giant इंडल 44 फार उन् cudल नहीं गरे Kingdom 3 लेकिन अब जो लेटेस्ट में बाद में आए जो उनमें मदरवोड में पिन दिये गए और यह देखिए मदरवोड में हमारे पिन दिये तो यह जो प्रोसेसर होते हैं इनमें मदरवोड में तो पिन लगे होते हैं लेकिन जो प्रोसेसर होते हैं उनमें बिदाउट पिन होते और यह वाले जो Pin होते हैं Motherboard के फिर सन्हों होते हैं परोशर में जाकर टेच्च हो जाते हैं अब प्रोश्य से सप्रोशिकोर अगर हम पर देखिनंगे तो इस तरह से प्रोश्य सब और अगर आप आज नया लेप्टाप लेते हैं तो जो 30 से 25 से 30,000 या 35,000 के लेप्टाप मिलते हैं उनमें इसी के बराबर छंदा वाला यानि इसी का अल्टर नेटिव प्रोसेसर सेलरॉन प्रोसेसर मार्केट में मिलता है जैसे एक लेसिंग का जो लेप्टाप हमारे पास है जो एमडी के प्रोसेसर पड़ा इसी के अल्टर नेटिव प्रोसेसर है सेलरॉन या इंटल आटम नाम से माइक्रो प्रोसेसर आज भी 30 से 35,000 के लेप्टाप आते हैं उन पर आया करता है इससे जो थोड़ा सा बड़ा प्रोसेसर होता है इससे ज्यादा फास होता है उसको dual core का आ जाता है उससे उपर core to duo का आ जाता है और i3 और i5 और i7 लेटेस्ट टेकनोलाजी i9 है तो आप समझ सकते हैं i9 फिर i7 फिर i5 फिर i3 फिर core to duo फिर dual core और P4 कितना पीछे है हमारा ये Pentium 4 इसके बाद कितने सारे प्रोसेशर आ चुके हैं और अब तो जैसे कि i3 है लेकिन i3 में भी बहुत सारे जेनरेशन आ गई है फर्स जेनरेशन सेकंड जेनरेशन ट्वल्फ जेनरेशन अभी ट्रोल्फ जेनरेशन तक के में जेनरेशन भी आती है ठीक है तो आप हम यह जान लेते हैं कि मॉइक्रो प्रोसेशर लगता कैसे तो यह माइक्रो प्रोसेशर इसमें लगा हुआ है आप देख सकते हैं इसको निकालेंगे तो जब इसको हम निकालेंगे तो इस तरह से इसको हम निकालेंगे तो यह प्रोशेसर हमारे देखें निकल आया है और जब इसको में लगाना होगा तो इसको जीब बोला जाए था जीरो इंसेसर फोर्स यानि बिल्कुल आप रखेंगे और फिटम फिट हो जाए जाने कि अगर रख रहे हैं और जबर जस्ती कर रहे हैं तो क्या हो सकता कि पिन बिल्कुल को बदल की इस लिए लिए वाले बंद हो गए ठीक है तो इसमें क्या होता है ये वाले आपके पास computer इसको लगाना है तो इसमें पूरी तरीके से गौर से इसको motherboard में जो हमारा ये रखा हुआ है तो इसको काईदे से देख लेते हैं इसमें cut लगा होता है nose बना होता है इसमें भी nose बना होता cut लगा होता है तो उस nose को और इस nose को देख के हम इसमें लगा देते कहीं अगरन देखेंगे तो हमें इस तरफ करा देखेंगे तो यह नोज आपको दिखरा देखेंगे तो हम ऐसे करके मिसको यहां पर रख देंगे 對 Ink Evan अभी हमने इसको लॉक्ही नहीं बन किया और हम ऎसे करेंगे तर तो इनसे गिरें पर चला लिएंध Gefm टोलाली कंप्योटर आपका जल जाएगा क्यों जर्लैगा क्यों यह जो माइक्रोप्रोसेशर होता है यह जब प्रोसीसिंग करता है तो है वी हीट हो जाता बहुत जबहुत हुद्ग हो जाता है आज नहीं लेकिन चलत 180 के दसक में आपने या 90 के दसक में आपने देखा होगा कि कम्प्यूटर को एसी में रखा जाता एर कंडिसर रूम में रखे जाते हैं क्योंकि तब की जो टेक्नोलाजी थी बहुत ज़्यादा है वी हीट हुगा करते देलिकिन आज के जो माइक्रोप्रसेसर बनते हैं इतने ह बीट नहीं होते हैं अराम से अगर आपके घर में 40-45 डिग्री टम्प्रेचर भी है तो आप आपका कम्प्यूटर चल सकता है आपको एसी की ज़रूत नहीं है लेकिन इसको इसको एक एसी हमें लगाना पड़ा है कूलिंग फैन किस तरह से होता है तो इस तरह से हमें कूलि ठीक है इस वायर को हम लगा देते हैं और यह जो फैन होता है इसके नीचे आप देख रहे होगे यह एलमुनियम की हीट सिंक लगी होती है और इसमें एक कट बने होते हैं कि जब यहां से हवा का फ्लो जाए तो हैवी हवा होगी उसको तोड़ देता है इस कट में फसके हव जब भारी हवा होती है वह गरम होती है और जो टूटने के बाद हवा क्या हो जाती है ठंडी हो जाती है और दूसरी चीज है कि अलमुनियम भी ठंडा होता है आप अपने घर में जाएंगे अलमुनियम की धात अगर आप चुएंगे आप कोई इस्टील ये लोहे का बरतन तो आपको जो टumperature आपके घरों में हो गए वही लगबख temperature उसका भी रहेगा लेकिन ऐल्मुनियम को जो जो भी दात होगी दब आप चुएंगे तो आपको ठंडा लगेगा तो अल्मुनियम की धात जो होती है थोड़ा टंपरेचर से ठंडा रखती है अपने आपको तो इसलिए अल्मुनियम की धात लगा जाती है लोहे की है इस तरह के नहीं लगा जाती है अल्मुनियम और लोहे में क्या जंग लग जाता है लमुनियम में जंग भी नहीं लगए कुछ नहीं लगा कुछ थेक के GLM की धा तो लगा हिए इसको हम हीर्ट सिंग बोलते हैं जगे आप ने देखा होंगत कि केवल मोज़ें की धा तो कई और को प्रोसेसर को चाहिए होती है तो आप प्रोसेसर के बारे मैं जान गये होंगे कि प्रोशेसर पिनलेस होते हैं सारी चीज़ें हो नहीं हैं वो प्रोशेसर लगाते कैसे हैं और इसके ऊपर फैन लग लगते हैं यह वाइं जो प्लाइट से जोड दिया होता है तो फैन के वाई में आप जान गए हैं आप दूसरा हम जानेंगे इसमें यह हमारा फैन हो गया यहाँ पर क्या होता है यह स्लॉट दिया गया होता है इस वाले बोड में यह बैटरी लगी हुई है यह आप देख रहे होंगे यहाँ पर सीमोज बहुत बार पूछा गया इसका फुल फॉर्म सी एम ओ एस ठीक है सीमोज बैटरी इसका काम के वाद है हमारे मदर बोड में जो बायोस होता है जो सॉफ्ट्वेर होता है इसको फर्म वेर सॉफ्ट्वेर बोलते हैं उसमें डेट और टाइम से रहता है आपने देखा हमारा हम एक माहिने भीना चलाएं लेकिन जब कंप्यू कर दिया और फिर एक दिन बाद आया एक गंटे बाद आया दस मिनेट बाद कर दिया तो आप आपका कंप्यूटर के टाइम क्या गलत हो जाएगा क्या डाइम हो जाएगा जो मदरबोर्ड की मैच मैनुफेक्ट्रिंग डेट रही होगी जिस सन में बना होगा है मान लीजिए कि 2011 मदरबोर्ड बना तो जो टाइम होगा वह एक जनुरी 2011 हो जाएगा और टाइम अगर हम चलाओ को तो गूगल समझ जाएगा रहे हम कहां आ गए चल तो दो हजार देज रहा है और इसमें तो 2011 है तो 2011 में वह सौफ्ट्वेर ही नहीं बना था वह प्रोमी वह इस तरह का अपडेट नहीं था तो अगर टाइनेट नहीं चला है सब कूछ है और टाइम गलत होगा तो ब्लैक कलर का यहां पर कार्ड लगा हुआ है यह ग्राफिक्स कार्ड के लिए होता है अगर हम गेम एम खेलना चाहते हैं या हैवी फोटो सॉप या वीडियो डिटिंग के सॉफ्ट्वेर डालना चाह रहे हैं तो हम नॉर्मल कंप्यूटर में काम नहीं कर सकते हैं हमें एक जो ग्राफिक्स काड लगाना पड़ेगा ग्राफिक्स कार्ड क्या होता है कि जैसे की प्रोकेशार हमारा होता तो घाक हमें ख्रकर टोटोफ काम पर यह प्युक्ता है प्लिभ्ड यह सान्वाइब कारिया और गदो जोटा है जाएँ लगीन लेकिन आप गेम in the यह तो सब भूद सारी वर्ट फेल जबिलिंस बन रही होती है कारे बन रही होती पाल बन रहा होता है तो उन सब चीजों को मैनेज करने के लिए हमें कंप्प्यूटर में अपने क्या लगाना पड़ता है ग्राफिक्स कार लगा देते हैं तो इदर पूर्ड निकलना था है ठीक है तो स्वी मोज बैटरी हो गया नौर्थ बीस सौथ ब्री हμεते हैं ठीक है तो इसमें दो रहा सकते हैं थीक है तो रैम क्या हो इस थेसमें बहुत सारी हमारे वार्फ पस रहना इंप अलग अलग प्रकार की होती है मैंने पहले भी बताया था हमारी जो क्लासे हैं वो आप पीछे देखेंगे तो मैंने बताया हुआ है कि रैम जो होती है चार प्रकार की होती है DDR1 रैम डीडिया टू डीडिया थीरी और DDR4 यह फिजिकली अलग-अलग होती है तो इन में जो एक इसे कट होता है इनकट बीच में आप देखने कि समग बना ऊकुथ थीरा है थीर में जसमें जूत कर helpful रखेंगे देखेंगे इन दूनों के कट में अंतर आ रहा है तो इसका तो इस तो यह सिरिके मुढ़ होता है तो यह जो घ्याटरी रहे हमारी है तो इसमें ये यह श्टी अठीर in groupedion तो इसमें हो यिस को लगाएंगे तो इसमें लग जाएगी देखिए देखिए जोकिसे लगा रहे हैं है तो यहां पे इस तरह से ने Candice रहें लगाएं तो नहीं लगेगा यह मारा जो बोर्ड है वो डीडिया टू वाली ही लगेगी तो इसमें हम रैम को इस तरह से देख लिए इसको यहां पर कट का ध्यान रखना होता है कि जहां पर कट होगा वो सामने लगते हैं कुछ लोग क्या करते हैं कि रैम कुछ लोगों ने बता दिया कि कभी कभी डिस्प्ले नहीं आता हमारे कम्पूटर में क्या जाता है मौश्चर आ जाता है तो इंजीनियर को बुलाया और जब इंजीनियर आया तो उसने कुछ नहीं किया रैम क फिर डिस्प्ले नहीं आ रहा है आपने सुचा उसने किया ही किया था कि रैम निकाला और रैम को रबर से साफ किया कपले से और रैम को लगा दिया लेकिन हुआ क्या हुआ आपके आपको जो कंप्यूटर था उसने बिन बुलाए दिवाली मना ली उसके अंदर भडाम करें दिया रहा है आपने इसके नोज को दिया आपनेश को लगा दिया उल्टा लगा दिया और आपने चालू कर दिया तो रैम भी फूख जाएगी वह मतलबोर पार से जानकारी कि आप इसको मत करिए ठीक है इसके लिए आम एक श्पेसल वीडियो बना देंगे डिए दोम वंहोंत नहीं है तो दिखे ये जो पॉर्ट हम देख रहे हैं यह पीय पीच्टोब लिए स्टी मास और कीबॉर्ड रेंटे उस्टी कर दिया हैं तोakah स्ट्रेट आपका माउस्टे भी स्टूड आ जाएंगा तो आपका माउस की वोट सब कोई नहीं लगा पाता है तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लिए कि हमारा किस तरह से इसमें श्लॉट बने होगा है उसके बाद नहीं हमारा बड़ा सा यहां अगर आप पहले यह कंसोल के लिए इसको डीनाइन कंसोल बोलते हैं अगर आप पहले कंप्यूटर में गया था गेम खेलने के लिए लोग और रिमोट ले आते ते ना जोईस्टिक वरा सब्सक्राइब तो वह इसमें लगा देते थे ठीक है उसके बंद में यह पूर्ट दिया गया है यहां पर हम जो हमारा कंप्यूटर से जो मारा मॉनीटर कनेक्ट होता है टीवी कनेक्ट होती है उसको यहां पर हम लगाते है ठीक है तो यह वीजिया पॉर्ट होता है वीजि भी दो पोट यूस्भी दिए मैंने पहले बोटा यह सर्वर वोड़ है यह गेमिंग वाला बोड़ है इसमें थोड़े से पोड जादा दिये गए उपर इसके इधर जब देखते हैं यह वाला पूट यह वाला यह लैन होता है इसमें इंटरनेट लगता है ठीक है ना इंटर यह हमाले जो पोट होते हैं यह हाडिक्स की केवल के लिए लगी होते हैं जिए यह वाला पूट होता है इसमें चाहएं यह पोर्ति सो पुराने तकनोलोजी candle क्या है यह इसके लिए इस वाला इस पोर्त और यह चिया है इस वाले लगता है वहां थ exacer इसको iD e port वोला जाता है और इसको CATA-port व बोला जाता है ठीक है यह मान लीज़े आपको कोई external चीजस में लगानी है यह वाला होता थे तकान से तो ग्राफिक्स के लिए होता है तो ग्राफिक्स मिस्क्र ginga तो अविजिए पोल्षा बोस्त ऑफंजिए तो आप मदस्वक्राब हो गया तो इसका मथरर वुट कर二 तो लगे ही नि कंपोनने कोान है यह तो यहां पर पिजिए लाज सकते हैं अगर इसका PCI मिल जाएगा तो इसमें PCI लगा कि ये वाला पोर्ट एक नया पोर्ड यान बन के मिल जाएगा उसी साथ जुड़ा होगा इन मिल लोगा तो यानि कोई भी पोर्ड इसमें खराब हो जाएगा तो PCI पे हम लगा के बढ़ा सकते हैं ठीक है तो इस तरह से हमारी आज की क्लास हो गई है आई होप आपको वोत अच्छे से समझ में आया होगा और अगर आपको इस से रिलेटेड मदरवोर्ड प्रोसेसर जो भी रिलेटेड आपको कोई समस्य आ रही हो तो आप प्लीज वीडियो पर कमेंट करके अपनी जानकारी मांग सकते हैं और हमें बता सकते हैं तो उस तरह का वीडियो हम बना देंगे और आपको वीडियो पसंद आया है तो भी आप कमेंट करिए जिससे कि हम आगे इस तरह के और अच्छे अच्छे वीडियो बनाते रहें और आपके ग्यान में बड़ोतरी करते रहें आप आसानी से त्रिपल सी पास हो जाएं आ S.A.C.C.Z.L. में भी जो question पूछे जाते हैं, वो इसी से related होते हैं.